नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mayank Shekhar, selected candidate in Food Corporation of India batch 2020 और आप सभी दोस्तों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल selection mentor पे, जहां पे हम पर डे आप सभी के साथ Vocabulary ka panchnama लेकर आ रहे हैं। जहां पे आज हमारा सिक्स्थ क्लास है, जिसमें पर डे आप सभी के साथ हम पांच Vocabulary वर्ड्स का डिस्कशन हिंदी और इंग्लिश दोनों में किया करते हैं। आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हो। ये हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, जहाँ पे हर एक एग्जाम से कोई भी अपडेट, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहेगा। आप चाहो तो आप हमारे mentor ankur sharma sir के साथ कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर आप हमारे mentor Virad Dubey सर के साथ कांटेक्ट कर सकते हो और आपके मन में जो भी क्वेरी है एग्जामिनेशन से रिलेटेड, उसके प्रिपरेशन से रिलेटेड, आप उनसे डिस्कस कर सकते हो, उनसे पूछ सकते हो। तो आइए पहला वर्ड हम स्टार्ट करते हैं। सो, आज का जो पहला वर्ड है that is fiasco. Fiasco का हिंदी में अर्थ होता है असफलता। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is failure, another one is flop, second one is debacle and the last one is disaster. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is achievement, second one is miracle, third one is success and the last one is triumph. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि हमने कहा, in the month of April 2020 corona virus testing rate had dropped from 35,000 to 27,500 in India due to China kit fiasco. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि 2020 के अप्रैल माह में चाइना किट की असफलता के कारण भारत में कोरोना वायरस परीक्षण दर 35,000 से घटकर 27,500 रह गई थी। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। आइए बढ़ते हैं दूसरे वर्ड की तरफ, जो कि है हमारा प्रोएक्टिव। प्रोएक्टिव का हिंदी में अर्थ होता है सक्रिय, या इसको बहुत सारे लोग अग्र सक्रिय भी कहते हैं। सक्रिय भी आप कह सकते हो या फिर अग्र सक्रिय भी आप कह सकते हो। ओके, आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is ardent, second one is aggressive, third one is anxious and the last one is dedicated. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is unprepared and the last one is unready. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है, Bill Gates praised Modi government's proactive efforts to flatten COVID nineteen curve. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि बिल गेट्स ने कोविड नाइन्टीन वक्र को धीमे करने के मोदी सरकार के सक्रिय प्रयासों की प्रशंसा की। I hope दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। आइए बढ़ते हैं तीसरे वर्ड की तरफ, जो कि है हमारा ब्रिंक। ब्रिंक का हिंदी में अर्थ होता है कगार। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is point, another one is stage, third one is threshold, another one is verge and the last one is juncture. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is centre and the last one is middle. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि यहाँ लिखा गया है, The head of UN Food Agency warned that the world is also on the brink of a hunger pandemic. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि जो हमारे यूनाइटेड नेशन है यूएन, उसके खाद्य एजेंसी यानी उसके फूड एजेंसी के प्रमुख ने चेतावनी दी कि दुनिया एक भूख की महामारी के कगार पर भी है। आई होप दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। आइए बढ़ते हैं हमारे चौथे वर्ड की तरफ, जो कि है हार्डशिप। हार्डशिप का हिंदी में अर्थ होता है कठिनाई, या एक प्रकार से आप इसको कष्ट भी कह सकते हो। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is adversity, second one is catastrophe, third one is difficulty, fourth one is discomfort and the last one is fatigue. आप इसके एंटोनिम एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is advantage, another one is assistance, third one is benefit and the last one is blessing. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसा कि यहाँ लिखा गया है, PM Modi means Prime Minister Modi apologised for the hardship that people are facing due to lockdown. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी ने उन कठिनाइयों के लिए माफ़ी मांगी जो लोग यानी जो हम सभी लोग लॉकडाउन के कारण झेल रहे हैं। आई होप दोस्तों ये वर्ड आपको क्लियर हो गया होगा। आइए बढ़ते हैं हमारे लास्ट वर्ड की तरफ, जो कि है हमारा स्टैंड स्टिल। इसका हिंदी में अर्थ होता है ठहराव, एक तरह से रुकाव। ये देख रहे हैं, ये जैसे कार में ब्रेक लग रही है तो कार क्या हो रही है, ठहर जा रही है, तो एक तरह का ठहराव को कहते हैं स्टैंड स्टिल। आप इसके सिनोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is halt, another one is stop, third one is stand, another one is arrest and the last one is cessation, C E S S A T I O N, cessation. आप इसके एंटोनिम्स को भी लिख सकते हो। The first one is continuation, second one is motion, third one is movement and the last one is progress. आइए दोस्तों हम इसका एक एग्जाम्पल लिखते हैं। जैसा कि हमने कहा, celebrities are sharing their pictures and videos of how they are spending their time during the lockdown which has brought the world to a standstill. इसका हिंदी में अर्थ हुआ कि जितनी भी सेलिब्रिटीज़ हैं वो अपनी तस्वीरों और वीडियो को साझा कर रहे हैं कि कैसे वे लॉकडाउन के दौरान अपना समय बिता रहे हैं, जिसने दुनिया को एक ठहराव पर ला दिया। माने उस लॉकडाउन ने पूरे के पूरे दुनिया को एक ठहराव पे ला दिया है, पूरे के पूरे दुनिया को एक रोक करके रखा है। तो आई होप दोस्तों ये पांचों वर्ड्स आपको क्लियर हो गए होंगे। Thank you so much for watching this video. Please इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड जो भी आपका मन हो आप कमेंट कीजिए। Thank you so much for staying with us. Please try to support our channel Selection Mentor. Have a good day. Bye.